डाउटनट पर आप पाएं कोटा के बेस्ट और टॉप टीचर्स जैसे NV sir, GB sir, Akanksha ma'am के फ्री वीडियो लेक्चर्स। आज ही डाउनलोड कीजिए डाउटनट ऐप।
तो आज का जो हमारा चैप्टर है, आपको पता है कि हमने कोऑर्डिनेशन कंपाउंड जो चैप्टर है ये आपका स्टार्ट कर रखा है और इस चैप्टर में हमने जो पार्ट वन है वो डिस्कस कर चुके हैं, जिसमें हमने क्या डिस्कस किया था आपका नॉमेनक्लेचर कि अगर आपको किसी भी कोऑर्डिनेशन कंपाउंड का आईयूपीएसी नेम लिखना है तो आप कैसे लिखेंगे, और आइसोमर्स। आइसोमर्स में हमने सब डिस्कस किया था, चाहे आपका ज्योमेट्रिकल आइसोमर्स हो, स्टीरियो आइसोमर्स हो या स्ट्रक्चरल आइसोमर्स हो, ये दो चीज़ें हम डिस्कस कर चुके हैं। आज हम बात करेंगे बॉन्डिंग की, कि जो ये आपके कोऑर्डिनेशन कंपाउंड्स हैं इनमें बॉन्डिंग कैसे होती है। अब जो बॉन्डिंग है उसके लिए आपको दो थ्योरीज आई, एक आई आपकी वीबीटी एंड then I आपकी सीएफटी। ओके, जो आपकी सीएफटी थ्योरी है, यहाँ से हम सीएफएससी कैलकुलेट कर लेते हैं। हम वो चीज़ भी यहाँ पे देखेंगे कि आप सीएफएससी कैसे कैलकुलेट करते हैं एंड ऑक्टाहेड्रल कॉम्प्लेक्सेस में सीएफएससी की स्प्लिटिंग कैसे होती है और टेट्राहेड्रल में किस टाइप से होती है एंड स्क्वायर प्लेनर में कैसे होती है। ठीक है, इसके अलावा जो आपका mu that is magnetic moment कैसे निकलता है, कलर्ड कंपाउंड्स क्या होते हैं, तो ये सारी चीज़ें हम यहाँ पर डिस्कस करेंगे। इवन अगर आपने 2016 में शायद आपका जो नीट का एग्जाम हुआ था उसमें ट्रांस इफेक्ट से भी आपका क्वेश्चन आया था, तो ये सारी ही चीज़ें आज हम डिस्कस करेंगे। तो देखिए, कोऑर्डिनेशन कंपाउंड में बॉन्डिंग के क्वेश्चंस करने के लिए आपके लिए बहुत इंपॉर्टेंट है कि आपको जो आपके डी ब्लॉक, क्योंकि मेनली डी ब्लॉक एलिमेंट्स ही क्या बनाता है कोऑर्डिनेशन कंपाउंड्स, तो आपके डी ब्लॉक एलिमेंट्स के जो आपके एटॉमिक नंबर है या फिर अगर आप एक सीक्वेंस ऑफ सीरीज भी याद कर लेते हैं तो वो तो आपको पता चल ही जाएगा। और सबसे इम्पोर्टेंट है कि आपको एटलीस्ट थ्री डी सीरीज तो पता ही होनी चाहिए, उसके बिना तो आप क्वेश्चन ही नहीं कर सकते। जैसे हमारा यहाँ पे सबसे पहला ही क्वेश्चन है, कह रहा है pick out the correct statement. आपको करेक्ट स्टेटमेंट बतानी है with the respect of M N C N six three negative. अब देखिए, जब भी अगर आपकी नंबर ऑफ लिगेंड्स सिक्स है तो ये तो कंफर्म है कि जो इसकी ज्योमेट्री है वो क्या होगी, आपका ऑक्टाहेड्रल होगा। इतना तो हमें पता है, इतनी तो हाइब्रिडाइजेशन हमने पढ़ ही रखी है केमिकल बॉन्डिंग में। अब जैसे ये ऑप्शन है जहाँ पे स्क्वायर प्लेनर दिया, स्क्वायर प्लेनर आपका कब बनता है, जब आपके पास चार लिगेंड्स हों, तो मतलब डी ऑप्शन तो हमारा क्या हो गया, यहीं से कैंसिल आउट हो गया। सिमिलरली जैसे यहाँ पे आपको टेट्राहेड्रल दे रखा है तो जो आपका बी ऑप्शन है वो भी आपने क्या कर दिया, कैंसिल, बचे दो ऑप्शन। और ऑक्टाहेड्रल के केस में जो आपकी हाइब्रिडाइजेशन होती है वो या तो आपकी S P three D two होगी या फिर डी टू एस पी थ्री होगी। अब केस कब S P three D two होती है और कब डी टू एस पी थ्री होती है।
इस D2 का मतलब है कि जो आपका कॉम्प्लेक्स है वो क्या बन रहा है, इनर ऑर्बिटल बन रहा है। ओके, मतलब जो इनर डी ऑर्बिटल्स हैं वो आपके यूज हो रहे हैं। और अगर ये वाला D2 आता है तो मतलब यहाँ पर आपका जो कंपाउंड है वो क्या बन रहा है, आउटर ऑर्बिटल। ठीक है, मेनली आपके इनर ऑर्बिटल या तो तब बनते हैं जब आपकी D configuration D1, D2 और D3 हो, या फिर जो आपकी लीगेंड है, लीगेंड आपकी क्या हो, एक स्ट्रॉन्ग लीगेंड हो, क्योंकि स्ट्रॉन्ग लीगेंड क्या करती है, आपके इलेक्ट्रॉन्स की पेयरिंग करा देती है। स्ट्रॉन्ग लीगेंड होगी तो उस केस में आपके इनर ऑर्बिटल या फिर आप इनको क्या कहते हैं, लो स्पिन कॉम्प्लेक्सेस बनते हैं। क्या बनते हैं आपके लो स्पिन कॉम्प्लेक्सेस, जबकि आउटर ऑर्बिटल जो होते हैं उनको हम बोलते हैं कि ये आपके क्या बन जाते हैं, हाई स्पिन कॉम्प्लेक्स। बट जो ये लो स्पिन और हाई स्पिन कॉम्प्लेक्सेस हैं ये हम लीगेंड के बेसिस पे बोलते हैं कि जो स्ट्रॉन्ग लीगेंड होती हैं वो लो स्पिन कॉम्प्लेक्स बनाती हैं और जो वीक लीगेंड होती हैं वो क्या बनाती हैं आपके हाई स्पिन कॉम्प्लेक्सेस। तो चलिए अभी इसी क्वेश्चन पे मूव करते हैं। यहाँ पे हमें दे रखा है manganese C N six three negative. तो सबसे पहले इस कॉम्प्लेक्स में आपको मैग्नीज जो है ये किस ऑक्सीडेशन स्टेट में प्रेजेंट है वो क्या करना पड़ेगा आपको, कैलकुलेट करना पड़ेगा। तो यहाँ पर अगर आप देखेंगे तो मैग्नीज की हमें कैलकुलेट करनी है, हमें ऑक्सीडेशन स्टेट इसकी नहीं पता, तो आप लिखेंगे x plus six, cyanide six है और साइनाइड पे आपको पता है माइनस वन चार्ज होता है, तो ये हो जाएगा आपका minus one equals to minus three. तो जब आप यहाँ से कैलकुलेट करेंगे तो x की वैल्यू आ गई आपकी प्लस थ्री, तो मतलब मैग्नीज यहाँ पे प्लस थ्री ऑक्सीडेशन स्टेट में प्रेजेंट है। और अगर आप मैग्नीज की इलेक्ट्रॉनिक कॉन्फ़िगरेशन की बात करेंगे तो ये क्या होती है आपकी three D five four S two, मतलब मैं सिर्फ वैलेंस इलेक्ट्रॉनिक कॉन्फ़िगरेशन की बात कर रही हूँ, इससे पहले जो आपका आर्गन होता है उसकी इलेक्ट्रॉनिक कॉन्फ़िगरेशन भी आएगी। तो ये मैग्नीज की है, बट मैग्नीज प्लस थ्री में प्रेजेंट है। मैग्नीज प्लस थ्री का मतलब है कि जो आपका फोर एस टू है यहाँ से दो इलेक्ट्रॉन निकल चुके हैं और एक इलेक्ट्रॉन आपका डी ऑर्बिटल से निकल जाएगा, तो ये बना आपका थ्री डी फोर। बट हमें ये चीज़ भी पता है कि जो आपकी साइनाइड होती है ये क्या होती है, आपकी एक स्ट्रॉन्ग लीगेंड होती है। ठीक है, ये क्या होती है आपकी एक स्ट्रॉन्ग लीगेंड। अब अगर ये स्ट्रॉन्ग लीगेंड है तो ये क्या करेगी कि जो आपके डी में चार इलेक्ट्रॉन्स प्रेजेंट हैं उनकी क्या करा देगी, यहाँ पे पेयरिंग करा देगी। मतलब आपके इलेक्ट्रॉन्स प्रेजेंट तो ऐसे हैं, बट जब लीगेंड आएगी, लीगेंड की प्रेजेंस में, लीगेंड की प्रेजेंस में ये चारों इलेक्ट्रॉन्स क्या हो जाएँगे आपके, पेयर अप हो जाएँगे, मतलब ये तीन इलेक्ट्रॉन्स और ये चार। अब ये जो दो डी ऑर्बिटल्स हैं ये बच गए, यहाँ पे आपका एक फोर एस है एंड then आपका पी ऑर्बिटल है, मतलब ये थ्री डी है, ये फोर एस है और ये क्या है आपका फोर पी। हाइब्रिडाइजेशन क्या होगी आपकी D two S P three.
राइट। तो इस केस में जो आपकी हाइब्रिडाइजेशन हो रही है वो हो रही है D two S P three, मतलब कि जो आपके इनर ऑर्बिटल्स हैं वो यहाँ पर क्या आ रहे हैं, हाइब्रिडाइजेशन में पार्टिसिपेट कर रहे हैं थ्री डी के इनर ऑर्बिटल्स। तो अगर ऑप्शन देखेंगे यहाँ पर तो जो आपका ऑप्शन सी है वो क्या हो जाएगा इसका right answer, D two S P three hybridisation है और ऑक्टाहेड्रल कॉम्प्लेक्स है। तो देखिए जब भी कभी आपको हाइब्रिडाइजेशन निकालनी है तो सबसे पहले आपको ये पता होना चाहिए कि मेटल की ऑक्सीडेशन स्टेट क्या है, मेटल की इलेक्ट्रॉनिक कॉन्फ़िगरेशन एंड वो लीगेंड स्ट्रॉन्ग है या फिर वीक लीगेंड है। उसके लिए आपको पता है कि आपको स्पेक्ट्रोकेमिकल सीरीज जो है उसको पढ़ना है। स्पेक्ट्रोकेमिकल सीरीज का थोड़ा सा आइडिया होना चाहिए, जैसे आपकी साइनाइड लीगेंड हो गई या फिर सीओ लीगेंड्स हो गई, ये मेनली आपकी स्ट्रॉन्ग लीगेंड्स में आती हैं। बाकी आपकी मेन जो कॉमन लीगेंड्स यूज करते हैं हम अमोनिया, वाटर, हेलोजन्स, ये सारी आपकी वीक लीगेंड्स में आती हैं। ओके, तो फर्स्ट क्वेश्चन हो गया हमारा कंप्लीट। नेक्स्ट क्वेश्चन पे अगर मूव करें तो यहाँ पे भी पूछा है हमसे कि इसकी ट्रू स्टेटमेंट ही बतानी है, बट कॉम्प्लेक्स है आपका C O C N six three negative. Cyanide ligand है, हमें पता है कि ये स्ट्रॉन्ग लीगेंड है, बट यहाँ पर इस टाइम आपको दे रखा है कोबाल्ट मेटल, राइट। अब चार्ज यहाँ पर भी सेम है, तो इस केस में भी जो आपका कोबाल्ट है वो प्लस थ्री ऑक्सीडेशन स्टेट में ही प्रेजेंट है। बट पहले हम कोबाल्ट की अगर इलेक्ट्रॉनिक कॉन्फ़िगरेशन की बात कर लेंगे तो जो आपका कोबाल्ट होता है ये किस में प्रेजेंट होता है, ये होता है आपका three D seven four S two. तो मतलब कोबाल्ट प्लस थ्री की इलेक्ट्रॉनिक कॉन्फ़िगरेशन क्या हो जाएगी, दो इलेक्ट्रॉन एस से जाएँगे और एक डी से, तो ये बन जाएगा आपका थ्री डी सिक्स, राइट, और फोर एस तो जीरो हो गया। अब डी सिक्स जब इलेक्ट्रॉन्स की अगर आप फिलिंग करेंगे तो थ्री डी में सिक्स इलेक्ट्रॉन कैसे फिल होते हैं आपके, ये हो गए आपके पाँच orbital, one two three four five and then six. ये थ्री डी के सिक्स ऑर्बिटल्स आते हैं, लेकिन लीगेंड की प्रेजेंस में क्योंकि साइनाइड है आपकी एक स्ट्रॉन्ग लीगेंड है, वो क्या करा देगी, इन इलेक्ट्रॉन्स की पेयरिंग कराएगी। तो जब आपके इलेक्ट्रॉन्स की पेयरिंग होगी तो किस टाइप से आएँगे, one two three four five six, six electrons fill कर दिए, बट अभी भी हमारे पास थ्री डी में दो ऑर्बिटल्स क्या हैं बचे हुए। तो नेक्स्ट आएगा आपके पास four P and next is four S and four P. तो अब क्या होगा, जो ये आपके ये पाँच छह ऑर्बिटल्स जो हैं, मतलब D two S P three, ये हाइब्रिडाइजेशन में क्या करेंगे आपके पार्टिसिपेट करेंगे। तो यहाँ से हमें ये पता चल गया कि जो आपका ये कंपाउंड है इसकी हाइब्रिडाइजेशन तो क्या है D two S P three, hybridisation क्या है आपकी D two S P three. Options क्या बोल रहा है, ऑप्शन में कह रहा है कि जो ये कंपाउंड है हैज नो अनपेयर्ड इलेक्ट्रॉन्स, पहला ऑप्शन बिल्कुल सही है, सारे ही इलेक्ट्रॉन्स आपके क्या हैं पेयर्ड है। तो देखिए ये स्टेटमेंट इसकी करेक्ट है। उसके बाद कह रहा है कि लो स्पिन कॉन्फ़िगरेशन है, इसको बाद में देखते हैं, बट पहले हम बाकी के ऑप्शंस में देखें तो कह रहा है four unpaired electron cancel, four unpaired electron ये भी कैंसिल, नेक्स्ट में है नो अनपेयर्ड इलेक्ट्रॉन। तो ए या डी में से हमारा कोई ना कोई क्या होगा, आंसर होगा।
मैंने आपको पहले ही ये चीज़ बताई थी कि जब आपकी लीगेंड क्या होती है स्ट्रॉन्ग, उस केस में हमारा क्या बनता है, लो स्पिन कॉम्प्लेक्स बनता है। और साइनाइड क्या है आपकी स्ट्रॉन्ग लीगेंड, तो ये क्या बनाएगा, लो स्पिन कॉम्प्लेक्स। मतलब जो आपका फर्स्ट ऑप्शन है इसका वो क्या है, बिल्कुल करेक्ट है। जबकि जो डी ऑप्शन है उसमें कह रहा है हाई स्पिन कॉम्प्लेक्स, और हाई स्पिन कॉम्प्लेक्स तो आपकी वीक लिगेंड्स की जो लिगेंड होती है वो फॉर्म करती है। तो इसमें, इस केस में जो आपका ए ऑप्शन है वो क्या हो जाएगा इसका राइट आंसर। चलिए मूव करते हैं हमारे नेक्स्ट क्वेश्चन पे, जिसमें कह रहा है कि the hybridization involved in complex N I C N four two negative is, और जो आपको निकल है इस केस में तो हमें निकल का एटॉमिक नंबर भी क्या कर दिया, प्रोवाइड कर दिया है। तो मतलब हमें यहाँ पर अगर किसी को एटॉमिक नंबर नहीं भी पता है तो भी वो इस क्वेश्चन को सॉल्व कर सकता है। तो चलिए निकल की अगर मैं सबसे पहले यहाँ पे बात करूँ, आपको पता है साइनाइड लीगेंड है आपकी स्ट्रॉन्ग लीगेंड है। तो सबसे पहले मैं मेटल की ऑक्सीडेशन स्टेट को कैलकुलेट करती हूँ। निकल है, मुझे नहीं पता कि इसकी ऑक्सीडेशन स्टेट क्या आएगी, मैंने उसको माना एक्स प्लस साइनाइड फोर है, साइनाइड पे माइनस वन चार्ज होता है और ये आ जाएगा आपका माइनस टू। जब यहाँ से कैलकुलेट करेंगे तो आपकी एक्स की वैल्यू क्या आ रही है, प्लस टू, मतलब निकल आपका प्लस टू ऑक्सीडेशन स्टेट में प्रेजेंट है। अब अगर निकल की ऑक्सीडेशन स्टेट की बात कर ली जाए तो यहाँ पे निकल की ऑक्सीडेशन स्टेट होती है आपकी, मतलब आर्गन, देन आता है आपका three D eight and four S two. ये क्या है, निकल की ऑक्सीडेशन स्टेट है। अब उसके बाद निकल नहीं, बट निकल तो हमारा प्लस टू में प्रेजेंट है, तो जब प्लस टू इलेक्ट्रॉनिक कॉन्फ़िगरेशन की बात करोगे तो फोर एस के इलेक्ट्रॉन्स तो आपके चले गए, निकल गए। तो यहाँ पे बचेगा आपके पास आयरन एंड देन आएगा थ्री डी एट, मतलब जो डी ऑर्बिटल है उसमें एट इलेक्ट्रॉन्स हैं। अब डी में एट इलेक्ट्रॉन्स कैसे फिल होते हैं एक बार ये भी देख लीजिए। तो देखिए one two three four five six seven eight, ये क्या हो गए आपके थ्री डी में एट इलेक्ट्रॉन्स प्रेजेंट। बट जब आपकी लीगेंड साइनाइड आएगी, स्ट्रॉन्ग लीगेंड है, इलेक्ट्रॉन्स को क्या करा देगी आपका, पेयर करा देगी। मतलब ये जो इलेक्ट्रॉन है अभी ये इलेक्ट्रॉन आपका क्या हो जाएगा यहाँ पे पेयर अप हो जाएगा, इस टाइप से पेयर हो गया। तो ये डी ऑर्बिटल क्या है आपका एम्प्टी। और यहाँ पे लीगेंड का नंबर देखिए क्या है, चार। जब फोर लीगेंड्स होती हैं तो उस केस में आपकी दो ही हाइब्रिडाइजेशन की पॉसिबिलिटी होती है, एक होता है आपका एस पी थ्री या होता है डी एस पी टू। अगर एस पी थ्री हाइब्रिडाइजेशन होगी तो स्ट्रक्चर क्या होगा आपका, टेट्राहेड्रल होगा। डी एस पी टू होगी तो क्या होगा आपका स्ट्रक्चर, स्क्वायर प्लेनर।
ठीक है, अब क्योंकि इसमें इनर डी ऑर्बिटल प्रेजेंट है तो मतलब ये तो डी एस पी टू बनाएगा, मतलब ये three D next four S and दो आपके जो पी ऑर्बिटल्स हैं उनको यूज करके हाइब्रिडाइजेशन आ गई डी एस पी टू। तो हमसे इस केस में क्या पूछा था, आपकी हाइब्रिडाइजेशन की ही बात की थी, डी एस पी टू किस ऑप्शन में है, तो देखिए जो आपका फर्स्ट ऑप्शन है वही हमारे आंसर से मैच कर रहा है। और इवन सी और डी ऑप्शन को हम पहले ही नेग्लेक्ट कर सकते थे। डी टू एस पी टू ये तो हाइब्रिडाइजेशन हमने कभी पढ़ी नहीं और ये तो ऑक्टाहेड्रल की हाइब्रिडाइजेशन होती है, मतलब अगर इस हाइब्रिडाइजेशन को आप कंसिडर भी करेंगे तो यहाँ पे तो जब पांच बॉन्ड की फॉर्मेशन होती है तभी हाइब्रिडाइजेशन होती होगी, राइट। फोर बॉन्ड्स में तो ये हाइब्रिडाइजेशन आपकी वैसे भी पॉसिबल नहीं है। उसके बाद जो नेक्स्ट क्वेश्चन है दैट इज कि आपको बोला कि एक कंपाउंड है जिसका मैग्नेटिक मोमेंट है वन पॉइंट सेवन थ्री, तो इनमें से कौन सा कंपाउंड होगा आपका, कौन सा कॉम्प्लेक्स होगा जो आपका वन पॉइंट सेवन थ्री मैग्नेटिक मोमेंट क्या करेगा यहाँ पे शो करेगा, वो आपको बताना है। ठीक है, तो आपको पता है कि जो आपका मैग्नेटिक मोमेंट को हम म्यू से लिखते हैं और उसका फॉर्मूला होता है आपका N into N plus two Bohr magneton. और यहाँ पे जो आपका एन है ये क्या होता है, एन होता है नंबर ऑफ अनपेयर्ड इलेक्ट्रॉन्स। और अगर आपको पता है कि जो आपका वन पॉइंट सेवन थ्री होता है ये क्या होता है, अंडर रूट थ्री की वैल्यू। अंडर रूट थ्री कितना होता है आपका वन पॉइंट सेवन थ्री। तो मतलब अगर आप ये पता कर लें कि यहाँ पे कब अंडर रूट थ्री आ रहा है, तो देखिए अगर आप एन की वैल्यू वन पुट करते हैं, हम एन हिट एंड ट्रायल करेंगे, अगर आप क्वाड्रेटिक इक्वेशन से सॉल्व करना चाहते हैं म्यू की वैल्यू वन पॉइंट सेवन थ्री करके एंड देन इसको सॉल्व करके, तो आप वो भी कर सकते हैं। इट्स अप टू यू कि आप कैसे मैथ, मतलब जिसका जिस हिसाब से मैथ्स चलता है वो वैसे सॉल्व करें। मैंने बोला इनकी वैल्यू अगर वन है तो मतलब ये वन और वन प्लस वन, मतलब वन प्लस टू कितना हो गया थ्री इंटू वन, तो मतलब अगर एन की वैल्यू वन है तो ये आ रहा है आपका अंडर रूट थ्री और अंडर रूट थ्री तो वन पॉइंट सेवन थ्री ही होता है। मतलब कि जो ये मैग्नेटिक मोमेंट है ये उस केस में आया जब आपकी एन की वैल्यू क्या थी, वन थी। अब हमें सिर्फ ये देखना है कि इन चारों ऑप्शंस में से ऐसा कौन सा ऑप्शन है आपका जहां पर एन की वैल्यू क्या है आपकी वन। चलिए सबसे पहला केस कंसिडर करते हैं C U N H four two plus. आपको पता है कि जो आपकी अमोनिया है ये क्या है आपकी एक न्यूट्रल लिगेंड है। न्यूट्रल लिगेंड है तो ये अपना कोई चार्ज कैरी नहीं कर रही, इस वजह से कॉपर की ऑक्सीडेशन स्टेट क्या आ जाएगी आपकी कॉपर प्लस टू ऑक्सीडेशन स्टेट में आ जाएगी। वैसे कॉपर की इलेक्ट्रॉनिक कॉन्फ़िगरेशन की अगर मैं बात करूं तो ये होता है आपका three D ten and then four S one, but क्योंकि यहाँ पे कॉपर प्लस टू में है तो मतलब एस से भी आपका एक इलेक्ट्रॉन चला गया और एक डी से गया, तो इसमें कितने बच गए थ्री डी नाइन। अब हमने तो यही पढ़ा है कि अमोनिया हमारी क्या होती है, एक वीक लिगेंड होती है, और ये कॉपर में तो वैसे भी आपके इलेक्ट्रॉन्स को पेयर करने की टेंडेंसी नहीं है, राइट। कॉपर की अगर मैं बात करूं तो कॉपर में आपके अगर नाइन इलेक्ट्रॉन्स आप फिल करोगे इसमें, तो इस टाइप से आपके ये नाइन इलेक्ट्रॉन्स फिल हो गए। इलेक्ट्रॉन पेयर तो वैसे भी नहीं हो सकते, बट आपने जब वीबीटी थ्योरी पढ़ी और वीबीटी की जब लिमिटेशंस पढ़ी तो उस टाइम पे आपने एक लिमिटेशन पढ़ी होगी कि जो ये कंपाउंड है आपका C U N H four two plus, मतलब यहाँ पे सिर्फ आपसे अनपेयर्ड इलेक्ट्रॉन पूछा है, वो आपको क्लियरली पता चल रहा है कि नंबर ऑफ अनपेयर्ड इलेक्ट्रॉन इस केस में वन है। बट एक और चीज़ एक्स्ट्रा बता रही हूँ आपको कि वीबीटी की एक लिमिटेशन थी। अब आपको यहाँ पे ये लग रहा होगा ना कि थ्री डी में तो पूरा फिल है तो ये कंपाउंड की हाइब्रिडाइजेशन एस पी थ्री होनी चाहिए, बट ऐसा नहीं है। इस कंपाउंड की हाइब्रिडाइजेशन होती है आपकी डी एस पी टू, और D S P two hybridization कैसे होती है, जो ये आपका इलेक्ट्रॉन है ये यहाँ से जंप करके चला जाता है आपका नेक्स्ट ऑर्बिटल में, और ये डी ऑर्बिटल क्या हो जाता है आपका एम्प्टी, और ये हाइब्रिडाइजेशन में पार्टिसिपेट करता है। तो इस वजह से ये कंपाउंड आपको हमेशा याद होना चाहिए कि सी यू प्लस टू में है और चार अमोनिया अगर उससे अटैच्ड हैं तो वो आपका एक्सेप्शनली D two S P two hybridization क्या करता है, शो करता है। उसके अलावा एक और कंपाउंड आता है आपका एक्सेप्शन में, वो हम आगे डिस्कस करेंगे। तो मतलब फर्स्ट ऑप्शन ही हमारा यहाँ से करेक्ट हो गया क्योंकि उसमें एक नंबर ऑफ अनपेयर्ड इलेक्ट्रॉन है, बट हमें तो सारे ही ऑप्शंस को चेक करना है। यहाँ पे देखो N I C N four two negative, देखिए ये केस अभी हमने ऊपर डिस्कस किया था। इसमें साइनाइड क्योंकि स्ट्रॉन्ग लिगेंड थी, उसने चारों आठ के आठ इलेक्ट्रॉन्स को क्या कराया, पेयर, एक भी अनपेयर्ड इलेक्ट्रॉन नहीं है, तो ये ऑप्शन तो हमारा कैंसिल। T I C L four की अगर बात करूं तो यहाँ पे क्लियरली पता चल रहा है कि जो आपका टाइटेनियम है ये प्लस फोर ऑक्सीडेशन स्टेट में प्रेजेंट है और स्कैंडियम के बाद टाइटेनियम आता है। इसकी कॉन्फ़िगरेशन आती है आपकी three D two four S two. अगर प्लस फोर ऑक्सीडेशन शो कर रहे हैं मतलब चारों ही इलेक्ट्रॉन्स चले गए, डी ऑर्बिटल में आप इसके पास एक भी इलेक्ट्रॉन नहीं है, तो मतलब इसके पास भी अनपेयर्ड इलेक्ट्रॉन जीरो है, तो ये भी हमारा ऑप्शन यहाँ पर नहीं हो सकता। नेक्स्ट है C O C L six four negative. यहाँ पे कोबाल्ट की अगर आप इलेक्ट्रॉनिक कॉन्फ़िगरेशन कैलकुलेट करेंगे तो ये आएगी आपकी प्लस टू, एंड then जब आपका कोबाल्ट किसमें है, प्लस टू ऑक्सीडेशन स्टेट में प्रेजेंट है, तो ये क्या होता है आपका थ्री डी सेवन। और सी एल आपको पता है एक वीक लिगेंड है, ये आपके इलेक्ट्रॉन्स को पेयर भी नहीं कर पाएगी। तो आप सेवन इलेक्ट्रॉन्स को कैसे फिल करेंगे, इस टाइप से आपके सेवन इलेक्ट्रॉन्स फिल होंगे, मतलब यहाँ पे तीन अनपेयर्ड इलेक्ट्रॉन्स हैं। अब कई कुछ केसेस में बच्चे क्या करते हैं कि जैसे उन्होंने मेटल की इलेक्ट्रॉनिक कॉन्फ़िगरेशन निकाली, इलेक्ट्रॉन्स नॉर्मली जैसे डी ऑर्बिटल में इलेक्ट्रॉन्स फिल करते हैं वैसे इलेक्ट्रॉन फिल करके क्या बता देते हैं कि इसमें इतने अनपेयर्ड इलेक्ट्रॉन हैं। नहीं, डी ऑर्बिटल में इलेक्ट्रॉन फिल किए, उसके बाद आप देखेंगे कि जो आपकी लीगेंड है वो कैसा बिहेवियर शो कर रही है, मतलब वो लीगेंड आपकी स्ट्रॉन्ग लीगेंड है या वीक लीगेंड है। अगर स्ट्रॉन्ग लीगेंड है तो इलेक्ट्रॉन की पेयरिंग करवाइए, उसके बाद देखिए क्या आपके पास कोई अनपेयर्ड इलेक्ट्रॉन बचा है। ओके, तो इस केस में क्या दिख रहा है हमें कि तीन अनपेयर्ड इलेक्ट्रॉन्स हैं, तो ये भी हमारा ऑप्शन नहीं है। तो इस क्वेश्चन का जो करेक्ट आंसर है वो तो हमें खैर पहले ही मिल गया था, जो कि है आपका ऑप्शन ए।
अब मूव करते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन पे, जिसमें कह रहा है which one of the following is an outer orbital complex and exhibits paramagnetic. देखिए आउटर ऑर्बिटल कॉम्प्लेक्स की अभी हमने बात की जिसमें जो आपका डी ऑर्बिटल है वो बाहर वाला यूज हो रहा हो, मतलब होगा आपका sp3d2 hybridization होनी चाहिए। पैरामैग्नेटिक मतलब उसमें नंबर ऑफ अनपेयर्ड इलेक्ट्रॉन्स कुछ ना कुछ होना चाहिए। एन की वैल्यू जो है वो इस केस में जीरो नहीं हो सकती। ओके, तो चलिए वन बाय वन सारे ही ऑप्शंस यहाँ पे डिस्कस करते हैं। सबसे पहले ए ऑप्शन जो कि है आपका N I N H three का whole six and then two plus, ठीक है। अब यहाँ पे आपको पता है कि प्लस टू चार्ज है और अमोनिया क्या होती है आपकी एक न्यूट्रल लिगेंड होती है, इस वजह से यहाँ पे निकल की इलेक्ट्रॉन जो ऑक्सीडेशन स्टेट है दैट इज प्लस टू। निकल की अगर इलेक्ट्रॉनिक कॉन्फ़िगरेशन की बात करूं मैं तो ये होता है आपका three D eight and then four S two. Plus two है तो फोर एस से दो इलेक्ट्रॉन चले गए और इसके पास क्या बचा, सिर्फ थ्री डी एट। अमोनिया आपकी वीक लिगेंड होती है, इलेक्ट्रॉन्स की पेयरिंग नहीं करवाएगी। तो थ्री डी में आपके वैसे इलेक्ट्रॉन्स कैसे फिल होते हैं, अगर आठ इलेक्ट्रॉन आप फिल करेंगे तो one two three four five six seven and then eight, ये दो इलेक्ट्रॉन्स आपके पास बचे। अमोनिया स्ट्रॉन्ग लिगेंड भी नहीं है तो वो ये इलेक्ट्रॉन्स को पेयर भी नहीं कराएगी। तो देखिए यहाँ पे आपके पास दो इलेक्ट्रॉन्स क्या हो रहे हैं, बच भी रहे हैं, मतलब ये पैरामैग्नेटिक बिहेवियर भी शो करेगा। और क्योंकि थ्री डी ऑर्बिटल आपके पास एम्प्टी नहीं है तो ये आउटर जो कि आपका फोर डी ऑर्बिटल होगा उसको हाइब्रिडाइजेशन में पार्टिसिपेट करवाएगा, तो इसकी हाइब्रिडाइजेशन भी क्या हो जाएगी आपकी S P three D two. ये दोनों ही कंडीशन सेटिस्फाई कर रहा है तो जो आपका ए ऑप्शन है ये क्या हो जाएगा इसका राइट आंसर। उसके बाद नेक्स्ट पे अगर मूव करें तो जिंक भी यहाँ पे प्लस टू ऑक्सीडेशन स्टेट में है और आपको पता है कि जिंक क्या होता है, फुली फिल्ड थ्री डी टेन होता है उसके पास, तो राइट फोर एस में से दो इलेक्ट्रॉन चले गए तो जिंक प्लस टू की हाइब्रिड इलेक्ट्रॉनिक कॉन्फ़िगरेशन जो है that is three D ten. D orbital complete fill है, यहाँ पे डी ऑर्बिटल क्या है आपका कंप्लीटली फिल्ड है, एक भी इलेक्ट्रॉन नहीं है। तो पहली बात इसके पास कोई अनपेयर्ड इलेक्ट्रॉन नहीं है। डी ऑर्बिटल तो इसका भी फोर डी ही यूज होगा, बट इसके पास एन की वैल्यू क्या है जीरो, मतलब number of unpaired electrons zero है। तो ये second condition that is paramagnetic वो आपके सेटिस्फाई नहीं करवा रहा, ऑप्शन गलत हो गया। नेक्स्ट मूव करते हैं that is chromium plus three. Okay, chromium की अगर नॉर्मल इलेक्ट्रॉनिक कॉन्फ़िगरेशन की मैं बात करूं तो ये होता है आपका three D five four S one. Plus three का मतलब है एस से एक इलेक्ट्रॉन गया, डी से दो इलेक्ट्रॉन गए, तो ये बचेगा आपका three D three. Three D three आपको पता है डी थ्री के केस में तो आपके दो डी ऑर्बिटल्स क्या होते हैं, हमेशा ही एम्प्टी होते हैं, और इसके पास अनपेयर्ड इलेक्ट्रॉन्स तो हैं बट हाइब्रिडाइजेशन यहाँ पे क्या होगी डी टू एस पी थ्री। और हमें तो क्या था आउटर ऑर्बिटल कॉम्प्लेक्स चाहिए था जिसकी hybridization S P three D two होनी चाहिए, तो ये ऑप्शन भी हमारा गलत हो गया। नेक्स्ट बचता है कोबाल्ट।
कोबाल्ट की अगर इलेक्ट्रॉनिक कॉन्फ़िगरेशन की बात की जाए तो ये होता है आपका three d seven four s two. यहाँ कोबाल्ट है आपका प्लस थ्री ऑक्सीडेशन स्टेट में। क्या है कोबाल्ट? प्लस थ्री में, तो प्लस थ्री में क्या हो जाएगा, ये आपका थ्री डी सिक्स। और अगर आप थ्री डी सिक्स की बात करें तो आपके थ्री डी सिक्स इलेक्ट्रॉन्स कैसे फिल किए जाएंगे, one two three four five and six. अब यहाँ पर बहुत सारे बच्चों को लगेगा क्योंकि अमोनिया वीक लिगेंड है, इलेक्ट्रॉन्स पेयर कराएगी नहीं, सारे डी ऑर्बिटल्स आपके फिल्ड हैं, अनपेयर्ड इलेक्ट्रॉन्स भी हैं, दोनों कंडीशन फुलफिल कर रही है। अनपेयर्ड इलेक्ट्रॉन है तो पैरामैग्नेटिक है। और इस केस के अकॉर्डिंग आपको लग रहा होगा कि जो आपका फोर डी ऑर्बिटल है वो पार्टिसिपेट करेगा बॉन्डिंग में, तो इसकी हाइब्रिडाइजेशन होगी आपकी S P three D two, but ये बिल्कुल गलत है। सेकंड जो मैं आपको एक्सेप्शन एक बोल रही थी कि मैं आपको बताऊंगी और आपको वो याद रखना है हमेशा, वो यही है कि जब भी कभी आपका कोबाल्ट प्लस थ्री ऑक्सीडेशन स्टेट में हो, ऑक्सीडेशन स्टेट आपको ध्यान देनी है, अगर कोबाल्ट प्लस टू में है तब वो अमोनिया स्ट्रॉन्ग लिगेंड की तरह बिहेव नहीं करेगी, बट अगर आपका कोबाल्ट प्लस थ्री ऑक्सीडेशन स्टेट में है एंड आपके पास सिक्स अमोनिया लिगेंड्स वहां पर प्रेजेंट है, या फिर अमोनिया लिगेंड की ही बात नहीं करती, कोई भी लिगेंड जो नाइट्रोजन से बाइंड कर रही है, मतलब अगर आपकी ई एन लिगेंड भी है यहाँ पे, तो वो भी इस केस में स्ट्रॉन्ग लिगेंड की तरह बिहेव करती है। ओके, तो स्ट्रॉन्ग लिगेंड की तरह बिहेव कर रही है। यहाँ पे अमोनिया कैसे बिहेव कर रही है, एज अ स्ट्रॉन्ग लिगेंड, तो वो इन इलेक्ट्रॉन्स को क्या कराएगी, पेयरिंग करा देगी। जब वो इन सिक्स इलेक्ट्रॉन्स को पेयर करवा देगी तो आपके d orbital, inner d orbitals क्या है, एम्प्टी, तो यहाँ पे हाइब्रिडाइजेशन आएगी डी टू एस पी थ्री। तो इस क्वेश्चन को आपको ध्यान रखना है, बिकॉज वो जो क्वेश्चन है आपका कॉपर वाला, वो तो आपको वीबीटी की एक एक्सेप्शन था, वीबीटी की लिमिटेशन थी, बहुत सारे बच्चों को याद रह जाता है, बट ये क्वेश्चन बहुत बार एग्जाम्स में पूछा भी जाता है, टीचर्स कभी इंटरव्यू वगैरह होता है उसमें भी आपसे पूछा जाता है। तो ये क्वेश्चन, ये मॉलिक्यूल को आप बिल्कुल याद कर लो, आपको हमेशा इसकी हाइब्रिडाइजेशन याद होनी चाहिए। तो अब हम बात करते हैं आपकी सी एफ, सी एफ टी थ्योरी के बारे में। तो देखिए, आपको पता है कि जो आपकी सी एफ टी थ्योरी है, ये क्या होता है, जो आपके डी ऑर्बिटल्स होते हैं वो जाकर डिजनरेट होते हैं एंड देन स्प्लिट अप हो जाते हैं। ठीक है, स्प्लिट अप होने का रीज़न क्या है, आपको पता है कि जो आपका डी ऑर्बिटल है वो पांच डी ऑर्बिटल्स होते हैं। एक होता है आपका D x Y, D Y Z and D Z X. ये जो तीन डी ऑर्बिटल्स होते हैं ये सेम काइंड ऑफ होते हैं, एंड जो आपका दूसरा होता है that is D Z square and D x square minus Y square, ये क्या होते हैं आपके डिफरेंट होते हैं। क्या मतलब है, जो आपके D x Y, D Y Z और डी जेड एक्स होते हैं ये कहाँ पे लाई करते हैं, बिटवीन द एक्सिस।
Lie in between the axis, मतलब एक्सिस के बीच में लाई करते हैं। जबकि जो ये आपके दो ऑर्बिटल्स होते हैं ये कहाँ पे लाई करते हैं, लाई ऑन एक्सिस, एक्सिस पर ही लाई करते हैं। अब बात क्या बोला मैंने आपको शायद समझ नहीं आया होगा। तो देखिए मतलब ये है कि अगर मैं डी एक्स वाई ऑर्बिटल की अगर स्ट्रक्चर की बात करूं तो मान लीजिए ये एक्स एक्सिस है और ये वाई एक्सिस है, तो ये जो आपका ऑर्बिटल होता है इसके स्ट्रक्चर कुछ इस टाइप से होती है। आपको पता है डी ऑर्बिटल्स में आपकी डबल डम्बल शेप होती है, तो ये जो आपका ऑर्बिटल है, ये जो शो कर रही हूँ मैं डम्बल्स, ये क्या है आपका एक ऑर्बिटल है। और ये ऑर्बिटल क्या आपकी एक्सिस पे है, क्योंकि ये वाई एक्सिस है और ये एक्स एक्सिस है, बट आपका डम्बल एक्सिस पे नहीं है, वो कहाँ है, दो एक्सिस के बीच में है। और यही मैंने लिखा है lie in between the axis. जबकि अगर D x square minus Y square की मैं बात करूं तो ये आपकी एक्स एक्सिस है और ये वाई एक्सिस है, और इसका जो आपका ऑर्बिटल है वो एक्स एक्सिस और वाई एक्सिस के ऊपर बनता है, मतलब वो एक्सिस के ऊपर ही लाई करता है। This is the difference. इसी वजह से जो आपके डी ऑर्बिटल्स हैं वो क्या होते हैं, आपकी जो लिगेंड की अप्रोच है वो डिफरेंट होती है, इस वजह से ये स्प्लिट अप हो जाते हैं। अब अगर मैं सबसे पहले ऑक्टाहेड्रल कॉम्प्लेक्स की ही बात करूं कि जो आपके ऑक्टाहेड्रल कॉम्प्लेक्स हैं उनमें स्प्लिटिंग कैसे होती है, तो I know ये तो सभी को पता है कि जो आपके ऑक्टाहेड्रल कॉम्प्लेक्सेस होते हैं क्या होते हैं आपके ऑक्टाहेड्रल, उसमें जब आपका डी ऑर्बिटल स्प्लिट होता है तो वो स्प्लिट होके आपको क्या देता है, सबसे पहले जिनकी लोअर एनर्जी होती है उस केस में आपके तीन ऑर्बिटल्स आते हैं, that is T two G बोलते हैं इनको, एंड जो ऊपर आते हैं आपके दो ऑर्बिटल्स इनको क्या बोलते हो आप, ई जी। ये होता है आपका बैरी सेंटर। अब ये डी ऑर्बिटल, जैसे यहाँ पे आपका क्या था, डी ऑर्बिटल था जो कि आपका स्प्लिट कर गया। जो जब ये डी ऑर्बिटल आपका कितना स्प्लिट करता है ये आपका डिपेंड करता है आपके डेल्टा पे, मतलब इस चीज को हम क्या बोलते हैं, ये है इसका डेल्टा। ये जो डिस्टेंस है आपका आप इसको बोल सकते हैं ये है आपका डेल्टा नॉट, ठीक है। ऊपर मतलब बैरी सेंटर से ऊपर की तरफ ईजी की तरफ जो होता है ये होता है आपका 0.6 डेल्टा नॉट और ये होता है आपका माइनस zero point four delta naught, और ये क्या है आपका बैरी सेंटर। अब जो ये आपका डेल्टा नॉट है ये भी आपका डिपेंड करता है कुछ सिचुएशंस पे कि आपकी लीगेंड कैसी है, मेटल की ऑक्सीडेशन स्टेट कितनी है, डी इलेक्ट्रॉन्स कितने प्रेजेंट है। ओके, देन ये तो केस था आपके डी ऑर्बिटल्स का। अगर यहीं पर मैं एफ ऑर्बिटल की बात करूं कि जो एफ ऑर्बिटल है, I mean sorry not F, tetrahedral जो कंपाउंड्स होते हैं उनमें किस टाइप से स्प्लिटिंग होती है, तो बस आपको इतना याद रखना है कि जो टेट्राहेड्रल है वो ऑक्टाहेड्रल का बिल्कुल क्या होगा आपका अपोजिट होगा। मतलब ऊपर की तरफ आएगा आपका टी टू एंड नीचे की तरफ आएगा आपका ई। बट ध्यान इतना देना है, जैसे इन ऑर्बिटल्स को हमने बोला टी टू जी, यहाँ पे ये ऑर्बिटल्स होते हैं टी टू और ये क्या होता है आपका ई। मतलब जो जी वर्ड होता है वो क्या हो गया अब यहाँ से आपका एलिमिनेट। ये जो तीन ऑर्बिटल्स होते हैं इनमें एक होता है आपका D X Y, D Y Z and D Z X. एक यहाँ पे होते हैं D X square minus Y square and D Z square. Similarly इस केस में ये D X square minus Y square और डी जेड स्क्वायर हो जाएंगे, ये D X Y, Y Z and D Z X. Similarly यहाँ पे क्या जाएगा आपका बैरी सेंटर। इस बार जो आपकी डेल्टा नॉट की वैल्यू है वो भी क्या हो जाएगी चेंज, क्योंकि ये बैरी सेंटर से नीचे आता है तो इधर वैल्यू आपकी नेगेटिव होती है, तो ये माइनस जीरो पॉइंट सिक्स हो जाएगा और ये प्लस जीरो पॉइंट फोर हो जाएगा। अब कुछ बच्चों को ये वैल्यूज नहीं याद रहती कि ये वैल्यूज कैसे आती है, तो देखिए आज थोड़ा सा उसके बारे में भी मैं आपको बता देती हूँ। प्लस माइनस का साइन समझ में आया, क्योंकि नीचे की तरफ जा रहे हैं डिक्रीज हो रही है एनर्जी तो नेगेटिव है, ऊपर जा रहे हैं ऐड हो रही है तो पॉजिटिव है। अब होता क्या है, टोटल कितने डी ऑर्बिटल्स होते हैं हमारे, फाइव होते हैं, इतना तो सबको पता है। यहाँ पे कितने ऑर्बिटल्स हैं आपके, तीन हैं। बट आपको करना क्या है, यहाँ पे तीन ऑर्बिटल्स हैं बट आपका जो उससे दूसरे बचे हुए जो ऑर्बिटल्स हैं हम उनकी बात करेंगे। आपको याद करने की एक ट्रिक बता रही हूँ। ऊपर दो ऑर्बिटल्स थे ना, तो यहाँ आप लिखोगे माइनस टू बाई फाइव है, टोटल ऑर्बिटल्स फाइव है और ऊपर की तरफ टू थे तो टू बाई फाइव। यहाँ पे बात करेंगे तो नीचे तीन ऑर्बिटल्स है ना, तो यहाँ पे आएगा आपका plus three by five. Minus two by five is point four and plus three by five is plus zero point six. Okay, तो ये आपका ऑक्टाहेड्रल और टेट्राहेड्रल कॉम्प्लेक्स की बात की हमने कि यहाँ पे जो आपकी स्प्लिटिंग है वो किस टाइप से होती है। देन उसके बाद एक और चीज़ जो है वो आपको याद रखनी है, वो ये है कि आपको पता है कि जो ऑक्टाहेड्रल कॉम्प्लेक्सेस हैं यहाँ पे आपकी लो स्पिन हाई स्पिन कोई भी कॉम्प्लेक्स बन सकता है, उस चीज़ पे हम श्योरिटी नहीं दे सकते। बट टेट्राहेड्रल कॉम्प्लेक्स में आपको अभी आपने देखा हाइब्रिडाइजेशन क्या होती है, एस पी थ्री, मतलब आपकी लीगेंड कैसी थी, वीक लीगेंड थी। अगर वो स्ट्रॉन्ग लीगेंड होती तो आपका कंपाउंड एस पी टू हाइब्रिडाइजेशन बनाता, that is square planar. But weak ligand थी तभी आपकी हाइब्रिडाइजेशन क्या थी वहां पे, एस पी थ्री हाइब्रिडाइजेशन थी। और एस पी थ्री हाइब्रिडाइजेशन और वीक लीगेंड क्या सिग्निफाई कर रही है, वीक लीगेंड में कैसे कॉम्प्लेक्सेस बनते थे हमारे, हाई स्पिन कॉम्प्लेक्सेस। तो ये चीज फिक्स है कि जो टेट्राहेड्रल कॉम्प्लेक्सेस होते हैं वो हाई स्पिन कॉम्प्लेक्स बनाते हैं, जबकि स्क्वायर प्लेनर आपके लो स्पिन के कॉम्प्लेक्स की फॉर्मेशन करते हैं। ठीक है, तो मतलब इस चीज को तो आपको हमेशा ही याद रखना है, गांठ बांध लीजिए इस चीज को। ओके, तो जब आप टेट्राहेड्रल कॉम्प्लेक्सेस में अगर आप इलेक्ट्रॉन्स को फिल भी करते हैं तो क्योंकि यहाँ पे वीक लिगेंड कभी भी पेयरिंग नहीं करवाएँगी तो इलेक्ट्रॉन्स कैसे फिल होंगे यहाँ पे? वन टू देन ऊपर जाएगा three four five then six seven. मतलब जैसे आप नॉर्मली अपने इलेक्ट्रॉन्स फिल करते हो ना ऑर्बिटल में, जो मतलब लीगेंड वगैरह की हम बातें नहीं करते तो पहले सिंगल पेयरिंग कराएँगे देन डबल कराएँगे, वो वाला केस फॉलो होगा टेट्राहेड्रल में। बट अगर स्क्वायर प्लेनर की बात आ जाए तो आप इलेक्ट्रॉन्स पेयर करवाते हुए ही चलोगे, क्योंकि वहाँ पे आपकी स्ट्रॉन्ग फील्ड लीगेंड है। तो ये दो तीन पॉइंट्स हैं जो कि आपको पता होना चाहिए। उसके बाद अगर मैं बात करूँ कि जो आपका डेल्टा नॉट है ये किस पे डिपेंड करता है, तो देखिए यहाँ पे डेल्टा नॉट आपके दो तीन चीज़ों पे डिपेंड करता है। एक तो मेटल की ऑक्सीडेशन स्टेट, तो जो आपका डेल्टा नॉट है ये ऑक्सीडेशन स्टेट पे क्या होता है, डायरेक्टली प्रोपोर्शनल। मतलब किसी क्वेश्चन में अगर आपसे पूछ लिया जाए कि जो आपका डेल्टा नॉट है वो किसका हाईएस्ट होगा, तो अगर मेटल्स आपके मतलब सेम मेटल्स हैं, मतलब मेटल्स उस केस में आपके क्या होने चाहिए, सेम मेटल होने चाहिए, और अगर उन सेम मेटल्स की ऑक्सीडेशन स्टेट डिफरेंट डिफरेंट है तो जिसकी हाईएस्ट ऑक्सीडेशन स्टेट होगी उसी का डेल्टा नॉट भी क्या होगा आपका हाईएस्ट। बट अगर आपके जो मेटल्स हैं उनकी सेम ऑक्सीडेशन स्टेट्स, ठीक है, अब केस है कि हमारे पास मेटल डिफरेंट है बट उनकी ऑक्सीडेशन स्टेट सेम है, तो उस केस में आप देख लीजिए उनके डी इलेक्ट्रॉन्स के बारे में, बट जो डेल्टा नॉट है वो आपके डी इलेक्ट्रॉन के क्या है, इनवर्सली प्रोपोर्शनल। इस केस में आपका मेटल क्या होगा, डिफरेंट होगा, बट उनकी ऑक्सीडेशन स्टेट आपकी सेम होनी चाहिए। यहाँ पे आपका मेटल क्या होना चाहिए, सेम, ठीक है। उसके बाद जो आपका डेल्टा नॉट है वो डायरेक्टली प्रोपोर्शनल होता है आपके लीगेंड के, मतलब अगर स्ट्रॉन्ग लीगेंड होगी तो ज़्यादा स्प्लिटिंग करवाएगी, डेल्टा नॉट आपका ज़्यादा होगा। वीक लीगेंड होगी तो क्या करवाएगी, कम स्प्लिटिंग करवाएगी, तो उस केस में जो आपका डेल्टा नॉट है वो भी क्या हो जाएगा, कम हो जाएगा। एंड देन एक और केस, कई बार आपसे पूछ लेते हैं कि वो कौन से मतलब एलिमेंट है जिसमें C F S C crystal field stabilization energy क्या होगी आपकी, ज़ीरो। तो आपको पता होना चाहिए कि जब आपका डी फाइव या फिर डी टेन है, इन दोनों के केस में सी एफ एस सी क्या होती है आपकी, ज़ीरो होती है। ज़ीरो होने का रीज़न क्या है, तो देखिए अगर आपने यहाँ पे पाँच इलेक्ट्रॉन्स को फिल करे तो किस टाइप से फिल होंगे आपके, T two G three and E G two, इसी टाइप से आप इलेक्ट्रॉन्स को फिल करेंगे ना, राइट। जब आपने अपने टी टू जी थ्री और ई जी टू में अगर आपने इलेक्ट्रॉन्स को फिल किया है तो आपका क्या हो जाएगा यहाँ पे, तीन, ई टू जी में तीन इलेक्ट्रॉन्स हैं, थ्री, और आपकी जो डेल्टा नॉट है यहाँ पे हमने कितना बोला, माइनस ज़ीरो पॉइंट फोर है, ठीक है, प्लस ई जी में कितने इलेक्ट्रॉन्स हैं आपके पास, ई जी में आपके पास हैं टू इलेक्ट्रॉन्स और यहाँ पे वैल्यू है ज़ीरो पॉइंट सिक्स। आप इसको सॉल्व कीजिए, सिक्स टू ज़ा वन पॉइंट टू एंड फोर थ्री ज़ा माइनस का वन पॉइंट टू, वैल्यू क्या आ रही है, ज़ीरो आ रही है।
सिमिलरली ऐसा ही केस आपका डी टेन के केस में भी होता है। ओके, तो ये दोनों चीज़ें आपको याद होनी चाहिए, ज़रूरी नहीं है आपको कैलकुलेट करना पड़े, बस ये याद रखो डी फाइव और डी टेन में सी एफ एस सी जीरो होती है, तो अगर आप मेटल में इलेक्ट्रॉन निकाल लेते हो तो आप डायरेक्ट उसका आंसर बता सकते हो। अब जैसे कि हमारा यही क्वेश्चन है, इसमें हमसे पूछा कि वो कौन सा ऑक्टाहेड्रल कॉम्प्लेक्स है जिसकी सी एफ एस सी क्या है, जीरो है। Okay, zero crystal field stabilization energy का क्वेश्चन आ गया। तो बस हम ये देखेंगे कि कौन से कंपाउंड में डी फाइव या फिर हमारे पास डी टेन इलेक्ट्रॉन है। पहला कॉम्प्लेक्स है M N H two six three plus. अब आपको पता है कि जो आपके वाटर है ये क्या है, एक न्यूट्रल लीगेंड है, कोई चार्ज कैरी नहीं कर रहा, तो इस वजह से आपका मैंगनीज प्लस थ्री ऑक्सीडेशन स्टेट में प्रेजेंट है। दैट मीन्स इसके पास थ्री डी थ्री इलेक्ट्रॉन्स हैं। अब इसके पास पांच इलेक्ट्रॉन्स तो आपके बिल्कुल भी नहीं है, तीन इलेक्ट्रॉन्स है, तो इसकी सी एफ एस सी बिल्कुल भी आपकी जीरो नहीं होगी। नेक्स्ट है आपका F E in plus three oxidation state, जो कि होता है आपका थ्री डी फाइव। इस केस में आपके पास क्या है, पांच इलेक्ट्रॉन। और देखिए सब में आप देख सकते हो आपके पास वाटर लीगेंड, और वाटर क्या होती है आपकी एक वीक लीगेंड, पेयरिंग बिल्कुल भी नहीं करवाने वाली है ये। तो आयरन के पास पांच इलेक्ट्रॉन है, तो मतलब इस केस में इसकी सी एफ एस सी क्या हो जाएगी आपकी जीरो। तो जो आपका बी ऑप्शन है ये क्या हो जाएगा यहाँ पे राइट आंसर। अगर कोबाल्ट की बात करें तो कोबाल्ट यहाँ पे क्या शो करेगा, प्लस टू ऑक्सीडेशन स्टेट, और कोबाल्ट प्लस टू का मतलब है ये हो गया आपका थ्री डी सेवन। वाटर है, पेयरिंग तो आपकी बिल्कुल भी नहीं करवाने वाला है। तो देखिए आप इस टाइप से भी इसमें देख सकते हैं कि आपके पास दो अनपेयर्ड इलेक्ट्रॉन्स बच रहे हैं, ठीक है। या फिर अगर आप सॉरी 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 अगर मैं T to ji E G भी बनाती हूँ तो मुझे इस टाइप से बनाने पड़ेंगे। ये आपके आएंगे तीन ऑर्बिटल्स टी टू जी के, एंड then ऊपर की तरफ आएगा आपका ई जी। बट देखिए इतना तो कैलकुलेट करने की आपको जरूरत भी नहीं है, क्योंकि आपको साफ साफ पता चल रहा है सात इलेक्ट्रॉन के केस में आपका जो C F S C crystal field stabilization energy है वो आपकी जीरो बिल्कुल भी नहीं होगी, राइट। और अगर आप इसमें फिर भी देखना चाहें तो क्या होगा, पेयरिंग नहीं होगी, तो पहले आपके सिंगल इलेक्ट्रॉन्स फिल होंगे one two three, then four five, then six and seven. तो मतलब आपके पास टी टू जी में तीन दो पाँच और एक दो दो चार पाँच, पाँच इलेक्ट्रॉन्स हैं और ई जी में आपके पास दो इलेक्ट्रॉन्स हैं। एंड बैरी सेंटर पे आपने देखा था कि यहाँ पे आपकी माइनस जीरो पॉइंट फोर होती है, यहाँ पे प्लस जीरो पॉइंट सिक्स होती है। कैलकुलेट कर दीजिए पांच इलेक्ट्रॉन्स के लिए minus zero point four plus two electrons के लिए जीरो पॉइंट सिक्स। तो जब आप इसको कैलकुलेट करेंगे ये माइनस जीरो पॉइंट एट आ रही है, तो मतलब ये भी हमारा ऑप्शन नहीं है। नेक्स्ट है आपके पास यहाँ पे आपका कोबाल्ट जो है वो प्लस थ्री ऑक्सीडेशन स्टेट में प्रेजेंट है, राइट। और कोबाल्ट प्लस थ्री का मतलब क्या हो गया, ये हो जाएगा आपका थ्री डी सिक्स, और थ्री डी सिक्स है तो आप यहाँ भी क्लियरली बोल सकते हो कि सी एफ एस सी आपकी बिल्कुल भी जीरो नहीं होगी। तो इसमें जो आपका राइट आंसर है वो है आपका ऑप्शन बी।
इस केस में हमारा जो सबसे पहला क्वेश्चन है वो ये कह रहा है कि which of the following complex ion is not expected to absorb visible light. मतलब इनमें से कॉम्प्लेक्स कौन से कॉम्प्लेक्स आयन है जो विजिबल लाइट को एब्जॉर्ब नहीं करेगी। विजिबल लाइट एब्जॉर्ब करने का मतलब है कि वो अपनी लाइट को एब्जॉर्ब करेगी और उससे कॉम्प्लीमेंट्री कलर क्या करने वाली है वो आपको शो करने वाली है। और यहाँ पर कोई भी कंपाउंड कलर्ड कब कब होता है, जब उसमें क्या हो, डीडी ट्रांजिशन पॉसिबल हो, राइट। हम अभी तक यही पढ़ते हैं कि डीडी ट्रांजिशन अगर आपकी हो रही है तो दैट मीन्स वो कंपाउंड आपका क्या है, कलर्ड है। बट डीडी ट्रांजिशन के लिए आपके पास अनपेयर्ड इलेक्ट्रॉन्स होने चाहिए। क्या होने चाहिए, डी ऑर्बिटल में अनपेयर्ड इलेक्ट्रॉन्स की प्रेजेंस होनी चाहिए। तो अगर इन शॉर्ट मैं यहाँ पे ये देख लूँ कि कौन से कॉम्प्लेक्स में अनपेयर्ड इलेक्ट्रॉन्स नहीं है, जिसमें अनपेयर्ड इलेक्ट्रॉन्स नहीं होंगे वही आपकी विजिबल लाइट को एब्जॉर्ब नहीं करेगा। तो सबसे पहले क्वेश्चन में जो आपका निकल है ये प्लस टू ऑक्सीडेशन स्टेट में प्रेजेंट है, दैट मीन्स इसकी ऑक्सीडेशन स्टेट यहाँ पे क्या हो जाएगी, three D eight, three D eight. और साइनाइड लीगेंड है, स्ट्रॉन्ग लीगेंड है, डी एट के इलेक्ट्रॉन्स को क्या कराएगी यहाँ पे, पेयर कराएगी। इस टाइप से आपके इलेक्ट्रॉन्स क्या हो गए, पेयर हो गए, तो एक भी अनपेयर्ड इलेक्ट्रॉन नहीं बचा। फर्स्ट कंपाउंड ही हमारा आंसर हो जाएगा क्योंकि इसमें एक भी अनपेयर्ड इलेक्ट्रॉन नहीं है। नेक्स्ट पे अगर मूव करूं तो यहाँ पे है आपका chromium plus three oxidation state में, तो ये होता है आपका थ्री डी थ्री, तीन इलेक्ट्रॉन्स हैं जो कि क्या होंगे आपके अनपेयर्ड ही होंगे, क्योंकि अमोनिया वीक लीगेंड है, पेयरिंग नहीं कराएगी और पेयरिंग की जरूरत भी नहीं है क्योंकि अभी भी इसके पास दो डी ऑर्बिटल्स क्या हैं आपके फ्री हैं। नेक्स्ट है आपका एफ ई जो कि आपकी प्लस टू ऑक्सीडेशन स्टेट में प्रेजेंट है और इसके पास क्या है आपका थ्री डी सिक्स, प्लस टू में थ्री डी सिक्स होगा और थ्री डी सिक्स वाटर है, वीक लीगेंड है, पेयरिंग भी नहीं कराएगी, तो जो आपके डी इलेक्ट्रॉन्स हैं उनकी फिलिंग कुछ इस टाइप से होगी, one two three four five and six. इसके पास अभी भी चार अनपेयर्ड इलेक्ट्रॉन्स क्या है, प्रेजेंट है। नेक्स्ट है निकल प्लस टू में, तो यहाँ पे भी थ्री डी एट ही होगी configuration, but water weak ligand है, यहाँ पे पेयरिंग नहीं होने देगी, और जब एट इलेक्ट्रॉन्स की आपकी पेयरिंग नहीं होगी तो ये किस टाइप से प्रेजेंट होंगे ऐसे, और यहाँ पे आपके दो अनपेयर्ड इलेक्ट्रॉन्स प्रेजेंट हैं, तो इसमें आपके पास दो अनपेयर्ड है, यहाँ पे तीन है और आयरन में चार है। बाकी तीनों केसेस में अनपेयर्ड इलेक्ट्रॉन्स प्रेजेंट है तो वहां पे डीडी ट्रांजिशन पॉसिबल है, मतलब ये कंपाउंड आपके विजिबल रेंज में लाइट को एब्जॉर्ब करके कुछ ना कुछ अपना कॉम्प्लीमेंट्री कलर शो करेंगे, ये कलर्ड कंपाउंड होंगे। जबकि जो हमारा फर्स्ट ऑप्शन है वहां पे इलेक्ट्रॉन ही प्रेजेंट नहीं है, अनपेयर्ड इलेक्ट्रॉन सारे के सारे पेयर हो गए, तो ये कंपाउंड आपका कलर शो नहीं करेगा। उसके बाद जो आपका नेक्स्ट क्वेश्चन है दैट इज कि crystal field stabilization energy for high spin D four complex S. अब सबसे पहले बात कीजिए हाई स्पिन कॉम्प्लेक्स की। हाई स्पिन कॉम्प्लेक्स का मतलब है वहां पे लिगेंड आपकी क्या है, एक वीक फील्ड लिगेंड है। वीक फील्ड लिगेंड है मतलब इलेक्ट्रॉन की पेयरिंग नहीं होगी, राइट। और ऑक्टाहेड्रल कॉम्प्लेक्स की इसने बात की है, तो मतलब ये हो गया आपका यहाँ पे T two G and then ये हो गया आपका ई जी, ओके। नीचे की तरफ आता है आपका 0.4, ऊपर आता है 0.6। इलेक्ट्रॉन पेयर नहीं करेंगे और आपको इलेक्ट्रॉन्स कितने फिल करने हैं, चार इलेक्ट्रॉन्स, मतलब तीन इलेक्ट्रॉन्स यहाँ पे फिल होंगे और एक आपका ई जी में जाएगा। तो कॉन्फ़िगरेशन क्या हुई, टी टू जी थ्री और ई जी वन। अब अगर आप इसकी C F S C calculate करेंगे तो टी टू जी में तीन इलेक्ट्रॉन्स और उसके लिए वैल्यू होती है माइनस जीरो पॉइंट फोर, ये देखिए प्लस वन, इसके लिए वैल्यू है जीरो पॉइंट सिक्स। तो जब आप इसको कंप्लीट सॉल्व करेंगे तो ये आ जाएगा आपका माइनस का जीरो पॉइंट सिक्स डेल्टा नॉट। ये क्या हो गई आपकी सी एफ एस सी की वैल्यू। तो अगर अब ऑप्शंस में देखूं तो देखिए जो डी ऑप्शन है वो क्या हो रहा है, हमारे आंसर से मैच कर रहा है। यहाँ पे हमारा जो क्वेश्चन है जो कि आपका NEET 2017 में ही आया हुआ क्वेश्चन है, कह रहे हैं कि आपको एक एग्जांपल बताना है जो सिग्मा बॉन्डेड ऑर्गेनोमेटेलिक कंपाउंड होता है, ठीक है। तो देखिए जो आपके मेनली ऑर्गेनोमेटेलिक कंपाउंड्स की अगर मैं डेफिनेशन की बात करूं तो ये बोलता है कि वो कंपाउंड्स जिनमें मेटल और कार्बन के बीच में बॉन्ड फॉर्म होता है वो आपके ऑर्गेनोमेटेलिक कंपाउंड्स होते हैं। बट क्वेश्चन में पूछा है वो कौन सा कंपाउंड है जिसमें सिग्मा बॉन्डेड एग्जाम्पल है, मतलब उसमें सिग्मा बॉन्ड होना चाहिए, कोई भी आपका जो पाई बॉन्ड है या फिर डबल बॉन्ड की फॉर्मेशन है वो नहीं होनी चाहिए। ऑप्शंस देखिए, आपको यहाँ से ऑप्शन देखते हुए आपको पता है मे बी आपको दो तीन कंपाउंड्स के स्ट्रक्चर ही ना पता हो, जैसे रूथोसिन क्या होता है या फेरोसिन, कोबाल्टोसिन क्या होता है, हमें नहीं पता उनकी स्ट्रक्चर। बट ग्रिग्नार्ड रिएजेंट की स्ट्रक्चर तो सबको पता है, जनरली हम इसको बोलते हैं आर एम जी एक्स। क्या इस कंपाउंड में आपको कहीं पर भी डबल बॉन्ड दिख रहा है? कहीं भी डबल बॉन्ड फॉर्म नहीं होता, तो हमें आंसर तो हमारा पहले ही मिल गया कि आंसर मेरा ग्रिग्नार्ड रिएजेंट है, मे बी इन सब में डबल बॉन्ड प्रेजेंट हो। अब अगर आप थोड़ा सा ध्यान यहाँ पर भी दें इनके नेमिंग पे, लास्ट में क्या है, इन, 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 और इन हम कब यूज करते हैं, हमें कंपाउंड पढ़ते हैं ना ईथीन, और एक होता है आपका ईथेन। इन का मतलब है सिंगल बॉन्ड और इन का मतलब है डबल बॉन्ड। तो इन नाम में ही पता चल गया कि इनमें क्या प्रेजेंट है, डबल बॉन्ड। स्ट्रक्चर हमें पता हो ना पता हो उससे कोई फर्क नहीं पड़ रहा, बट फिर भी क्योंकि अब ये क्वेश्चन आ ही गया है तो एक बार हम इसके स्ट्रक्चर की बात कर लेते हैं। अब अगर आपने कार्बोनिल कंपाउंड्स पढ़े होंगे तो आपने पढ़ा होगा आपका एक कंपाउंड होता है F E C O five, okay. F E C O five जो कंपाउंड होता है ये आपका इतना ज़्यादा स्टेबल नहीं होता, तो ये क्या करता है, एक फेरोसिन कंपाउंड बनाता है। सॉरी F E C O five नहीं, मैं फेरोसिन की बात कर रही हूँ यहाँ पे। तो जो आपका फेरोसिन होता है, यहाँ पे एक आपकी सी पी लिगैंड होती है, दैट इज साइक्लोपेंटाडाइइनाइल। मतलब अगर मैं उसके स्ट्रक्चर की बात करूँ तो ये आपकी एक फाइव मेंबर्ड रिंग होती है इस टाइप से, डबल बॉन्ड डबल बॉन्ड और ये नेगेटिव चार्ज, ठीक है। ये आपकी एक सी पी लिगैंड होती है। ये लिगैंड आपका जो एफ ई मेटल होता है इससे जाकर के क्या हो जाती है आपकी, अटैच होती है इस टाइप से, ठीक है। ये बीच में इस टाइप से, इस टाइप से जो दो लिगेंड्स हैं वो क्या हो जाएंगे आपकी, इससे अटैच हो जाएंगी आयरन से। इस कंपाउंड को क्या बोलते हैं हम, फेरो सीन बोलते हैं। ओके, बाकी की बात करूं कोबाल्टोसीन, मतलब कोई डिफरेंस नहीं है यहाँ पे। अगर आप आयरन की जगह कोबाल्ट मेटल लगा देंगे तो कोबाल्टोसीन हो जाएगा, और रुदिसीन में मतलब आरी कोबाल्ट की जगह आपने अगर रूथेनियम लगा दिया तो ये आपका रूथिसीन हो जाएगा। ठीक है, तो इसका जो करेक्ट आंसर था वो क्या था आपका ऑप्शन बी। अब देखिए अगर आपका कभी इस टाइप का क्वेश्चन आ जाए, कह रहा है कि आपको करेक्ट इंक्रीजिंग ऑर्डर बताना है किसका, वेवलेंथ का, of absorption in the visible region of the complexes of cobalt plus three is. देखिए यहाँ पर विजिबल रीजन की बात की है आपसे। आपको पता है कि जो आपकी एनर्जी होती है उसका क्या फॉर्मूला होता है, एच इक्वल्स टू न्यू। और अगर मैं इसको ओपन करूं H equals to C by lambda, तो यहाँ से एक बात पता चल गई कि जो आपकी एनर्जी है वो वेवलेंथ, लैम्डा क्या होता है आपका वेवलेंथ, वेवलेंथ के इनवर्सली प्रोपोर्शनल है। अब एनर्जी का मतलब है यहाँ पे इससे डेल्टा नॉट। डेल्टा नॉट क्या है आपकी क्रिस्टल फील्ड स्टेबलाइजेशन एनर्जी, उसी की बात कर रहे हैं अब यहाँ पे। मतलब जिसका डेल्टा नॉट हाई होगा उसकी वेवलेंथ क्या हो जाएगी वहां पर, कम हो जाएगी। ओके, अब आप इन कॉम्प्लेक्सेस को देखें, इन सभी कॉम्प्लेक्सेस में जो आपका कोबाल्ट है वो क्या है, प्लस थ्री ऑक्सीडेशन स्टेट में प्रेजेंट है। और अभी मैंने आपको एक चीज बताई थी कि जो कोबाल्ट प्लस थ्री में होता है इसके केस में जो आपकी अमोनिया है ये क्या होती है, एक स्ट्रॉन्ग लिगेंड। और इससे पहले मैंने आपको एक और चीज बताई कि जो आपका डेल्टा नॉट है ये डायरेक्टली प्रोपोर्शनल होता है लिगेंड की स्ट्रेंथ पे। अभी हमने दो मिनट पहले आपको ये चीज बताई, मतलब जितनी ज्यादा लिगेंड की स्ट्रेंथ होगी उतनी ही ज्यादा उसकी डेल्टा नॉट होगी। अमोनिया हमने बोला स्ट्रॉन्ग लिगेंड है तो मतलब वाटर इससे क्या है, वीक लिगेंड। अगर मैं लिगेंड स्ट्रेंथ की बात करूं, यहाँ पे क्या बात कर रहे हैं, लिगेंड स्ट्रेंथ, तो अमोनिया ज्यादा स्टेबल है वाटर से, मतलब अमोनिया एक स्ट्रॉन्ग लिगेंड है वाटर से। दूसरी चीज जो आपका नेक्स्ट जो लिगेंड है दैट इज ई एन, एक बाइडेंटेट लिगेंड है। एंड आपको एक और चीज देखनी है कि जो आपके कॉम्प्लेक्स की स्टेबिलिटी होती है वो जैसे जैसे आपके लिगेंड की डेंटिसिटी इंक्रीज होती है आपका कॉम्प्लेक्स की स्टेबिलिटी भी इंक्रीज होती है, राइट। इसका रीजन होता है, बहुत सारे फैक्टर्स पे डिपेंड करता है, ये आपके स्पॉन्टेनिटी पे भी डिपेंड करता है, एंथैल्पी पे भी डिपेंड करता है। तो आप इतना याद रखिएगा कि अमोनिया, अगर आपको देखिए, आप खुद सोचिए, ये आपका कोबाल्ट है, अगर आपको ये कॉम्प्लेक्स बनाना है तो कोबाल्ट में आप छः अमोनिया को क्या करेंगे यहाँ पे ऐड करेंगे, जबकि अगर आपको ई एन का कॉम्प्लेक्स बनाना है तो आप सिर्फ तीन ही ई एन को क्या कर रहे हैं यहाँ पे ऐड कर रहे हैं। तो इस केस में आपकी स्पॉन्टेनिटी कितनी थी अभी, मतलब रैंडमनेस की अगर मैं बात करूं तो यहाँ पे छह अमोनिया और एक कोबाल्ट, सेवन थी। फाइनली तो कॉम्प्लेक्स एक ही फॉर्म होगा। यहाँ पे आपकी रैंडमनेस चार ही थी, तो ये जो कॉम्प्लेक्सेस बनेंगे ये कॉम्प्लेक्स आपके स्टेबल कॉम्प्लेक्स होते हैं। सिमिलरली अमोनिया से जो आपकी ई एन लिगेंड है वो भी क्या होती है, आपकी स्ट्रॉन्ग लिगेंड होती है। तो लिगेंड स्ट्रेंथ आएगी आपकी E N ammonia and then water, क्योंकि ई एन आपका स्टेबल कॉम्प्लेक्स भी फॉर्म कर रही है।
तो ई एन आपकी स्टेबल लीगेंड है, मतलब डायरेक्टली आप ये बोल सकते हो कि आपका लीगेंड स्ट्रेंथ नहीं, किसका, डेल्टा नॉट का ऑर्डर है, क्योंकि लीगेंड स्ट्रेंथ डेल्टा नॉट के डायरेक्टली प्रोपोर्शनल है। डेल्टा नॉट मतलब एनर्जी का ऑर्डर है। और अगर आपको वेवलेंथ के ऑर्डर की बात करनी है तो वेवलेंथ का ऑर्डर जो डेल्टा नॉट का ऑर्डर है उससे रिवर्स हो गया, क्योंकि एनर्जी और वेवलेंथ क्या है, इन्वर्सली प्रोपोर्शनल है। तो मतलब जो वाटर का कॉम्प्लेक्स है उसकी वेवलेंथ सबसे ज़्यादा होगी, देन अमोनिया के कॉम्प्लेक्स की होगी, देन ई एन के कॉम्प्लेक्स की होगी। और क्वेश्चन में हमसे इंक्रीजिंग ऑर्डर पूछा है, तो इंक्रीजिंग ऑर्डर में मतलब वाटर का सबसे ज़्यादा है, और इंक्रीजिंग ऑर्डर तो आपका कैसे लिखा जाता है, अगर आपको इंक्रीजिंग ऑर्डर लिखना है तो आप लिखेंगे सबसे पहले cobalt E N whole thrice three plus, then आप लिखेंगे cobalt N H three six three plus, क्योंकि इसका ग्रेटर है, एंड देन सबसे ज़्यादा वेवलेंथ जो ग्रेटर है आपकी वो है आपकी वाटर के कॉम्प्लेक्स की। तो ये ऑर्डर होना चाहिए। तो मतलब कहाँ पर आपका वाटर सबसे ज़्यादा है, then ammonia and then E N. तो देखिए जो फर्स्ट ऑप्शन है वही क्या हो जाएगा इसका राइट आंसर। देन देखिए मैंने कहा था हम ट्रांस इफेक्ट को भी पढ़ेंगे, क्योंकि आपके मैंने बोला था 2016 में एक ट्रांस इफेक्ट पे क्वेश्चन आया हुआ है, इससे पहले कभी क्वेश्चन नहीं आया आपका। क्वेश्चन है the correct increasing order of trans effect of the following species is. आपको जो इतनी ये ऑप्शंस में देखिए चार स्पीशी दे रखी हैं और आपको इनका क्या करना है, ट्रांस इफेक्ट का इंक्रीजिंग ऑर्डर बताना है कि किसका ट्रांस इफेक्ट ज़्यादा है एंड किसका ट्रांस इफेक्ट आपका क्या है, कम है, राइट। तो देखिए इनका ट्रांस इफेक्ट की आपकी एक सीरीज होती है जो कि क्या करनी है आपको याद करनी ही पड़ेगी कि ट्रांस इफेक्ट की सीरीज क्या होती है। जैसे आपने स्पेक्ट्रोकेमिकल सीरीज याद की है वैसे ही आपको थोड़ा ट्रांस इफेक्ट की सीरीज का भी आइडिया होना चाहिए। होती क्या है, मैं आपको यहाँ पे पूरी सीरीज को लिख देती हूँ, फिर आप उसको याद कर सकते हैं। जैसे साइनाइड का ट्रांस इफेक्ट सबसे ज़्यादा होता है, इसके बाद आता है आपका C O, N O and C two H four. ये जो चार लीगेंड्स हैं इनका ट्रांस इफेक्ट आपका ऑलमोस्ट इक्वल होता है, बट इनमें भी अगर कंपेयर करेंगे तो सी एन ज़्यादा आएगा। उसके बाद आएगा आपका P R three, arsenic R three and hydride H negative, इनका ट्रांस इफेक्ट ज़्यादा है। उसके बाद आता है आपका सी एच थ्री नेगेटिव और फिर आता है आपका C six H five negative, N O two negative, I negative, okay, या फिर आपका थायोसाइनेट, इनका ट्रांस इफेक्ट ज़्यादा है। मतलब हेलोजन में सबसे ज़्यादा आपका आयोडीन का आता है, देन आपका बी आर नेगेटिव आता है, फिर सी एल नेगेटिव है, उसके बाद आपका pyridine, R N H two and ammonia, okay, फिर आता है आपका F negative, O H negative and then है आपका वाटर, ठीक है। तो इसके बेसिस पे आपका ये क्वेश्चन तो सॉल्व हो जाएगा। जैसे इसमें हमें चार कंपाउंड्स दे रखे हैं, अमोनिया, साइनाइड, साइनाइड तो आपका क्या है सबसे ज्यादा ट्रांस इफेक्ट किसका है आपका साइनाइड का।
देन है अमोनिया और बी आर, तो आपका बी आर का ट्रांस इफेक्ट ज़्यादा है किससे, अमोनिया से, तो मतलब आपका बी आर नेगेटिव पहले आएगा अमोनिया से। देन है C six H five negative, तो C six H five negative का तो बी आर से भी ज़्यादा है, तो इसके पहले आएगा आपका C six H five negative. तो ये ऑर्डर किस ऑप्शन में दे रखा है, तो देखिए आपका जो बी ऑप्शन है उसमें दे रखा है। अब क्योंकि आपका neet 2016 में ट्रांस इफेक्ट पे एक क्वेश्चन आ गया है, तो अब हम एक्सपेक्ट कर सकते हैं कि इस क्वेश्चन की मे भी आपके पेपर में एक एप्लीकेशन आ जाए। एप्लीकेशन का मतलब कि ये ट्रांस इफेक्ट को आप कहाँ और कैसे अप्लाई करते हैं, तो थोड़ा सा मैं वो चीज़ डिस्कस करूंगी यहाँ पे आपके साथ। जैसे कि आपका कंपाउंड है प्लैटिनम सी एल फोर, ये क्या है आपका प्लैटिनम सी एल फोर है और इस कंपाउंड पे आपका टू नेगेटिव चार्ज है। अब उन्होंने बोला कि आप इसमें क्या करेंगे, अमोनिया को ऐड कर दीजिए और सी एल नेगेटिव को हटा दीजिए। तो देखिए अभी यहाँ पे अमोनिया ऐड करना कोई मुश्किल काम नहीं है, क्योंकि चारों क्लोरीन ही है, किसी भी एक क्लोरीन को हटा करके मैंने क्या किया, अमोनिया को लगा दिया। तो ये क्लोरीन हटाया मैंने, यहाँ पे क्या लगा दिया आपका ammonia and then next C L, two negative charge. Okay, sorry अभी आपका सिर्फ नेगेटिव चार्ज बचेगा क्योंकि आपका एक क्या जा चुका है, क्लोरीन जा चुका है। उसके बाद उसने बोला आप एक और अमोनिया को ऐड कर दीजिए और सी एल नेगेटिव को यहाँ से क्या कर दीजिए, हटा दीजिए। अब आपका यहाँ पे क्या आएगा, ट्रांस इफेक्ट काम आएगा। ट्रांस इफेक्ट से हमने देखा कि जो सी एल नेगेटिव है उसका ट्रांस इफेक्ट अमोनिया से क्या है, ज़्यादा, मतलब सी एल नेगेटिव का ट्रांस इफेक्ट अमोनिया से ज़्यादा है। तो मैं अगर आपको सिंपल भाषा में समझाऊं तो इसका मतलब है कि क्योंकि क्लोरीन का ट्रांस इफेक्ट ज़्यादा है तो ये जो इनकमिंग आपका लीगेंड है दैट इज अमोनिया, उसको अपनी ट्रांस पोजीशन पे डायरेक्ट करेगी। मतलब वो उसको कह रही है क्योंकि मैं सुपर डोमिनेटिंग हूँ तो मैं तुम्हें कह रहा हूँ कि तुम मेरी ट्रांस पोजीशन पर आकर के सेट हो जाओ, मतलब क्लोराइड को रिप्लेस करो। अब इस क्लोरीन के ट्रांस पे तो ऑलरेडी अमोनिया है, तो मतलब वो अमोनिया यहाँ तो नहीं आ सकती। इन दोनों क्लोरीन्स में से कोई भी एक क्लोरीन हटेगा और आपका अमोनिया वहां पर आएगा। तो मतलब ये बनेगा platinum C L N H three, then यहाँ पे भी आपका एन एच थ्री आ जाएगा और ये क्या आ जाएगा आपका सी एल। ठीक है, इस टाइप से क्या होती है आपकी ये रिएक्शन होती है। इसी टाइप से मान लीजिए कि अगर ये जो कंपाउंड बना है आपका, ठीक है, ये क्या बना है आपका कंपाउंड, अगर आप मैंने बोल दूं कि आप इसमें बी आर प्लस को ऐड कर दीजिए, तो अगर आप बी आर प्लस की बात करेंगे तो यहाँ पे जो आपका ट्रांस इफेक्ट है वो किसका ज़्यादा है, ठीक है। तो अब यहाँ पे आपको तीनों में ट्रांस इफेक्ट का ऑर्डर देखना पड़ेगा। तो देखिए सबसे ज़्यादा ट्रांस इफेक्ट है आपका ब्रोमीन का, देन है आपका क्लोरीन का, एंड देन क्या है आपका अमोनिया का।
तो इस केस में क्योंकि आपका ब्रोमीन का ट्रांस इफेक्ट क्या है, ज़्यादा है, तो ब्रोमीन क्या आएगा आपका, बट हमें ब्रोमीन के ट्रांस इफेक्ट से कोई लेना देना नहीं है, हमें तो जो ऑलरेडी कंपाउंड यहाँ प्रेजेंट है वो है क्लोरीन और अमोनिया। तो क्लोरीन कह रहा है क्योंकि मेरा ट्रांस इफेक्ट ज़्यादा है तो मैं कह रहा हूँ कि ब्रोमीन मेरे ट्रांसपोजिशन पे आएगा, वो अमोनिया के पास नहीं जाने देगा ब्रोमीन को। तो ब्रोमीन कहाँ पे जाएगा, क्लोरीन के ट्रांसपोजिशन पे। अब ये जो क्लोरीन है उसके पास ऑलरेडी अपना अमोनिया है, क्लोरीन के ट्रांसपोजिशन पे क्या है, अमोनिया, और ये अमोनिया क्लोरीन को हटा नहीं सकता, तो इस केस में जो ये क्लोरीन है आपका, ये क्या होगा आपका, रिप्लेस होगा। यहाँ पे क्या आएगा आपका ब्रोमीन, यहाँ पे आ जाएगा आपका ammonia and C L, C L. तो इस टाइप से जो ये आपका ट्रांस इफेक्ट की सीरीज जो आपने अभी याद की, इस टाइप से उसकी क्या होती है, एप्लीकेशंस होती हैं। अब जो आपका लास्ट क्वेश्चन है और लास्ट कॉन्सेप्ट भी है जिसको आपको थोड़ा सा समझना है, कह रहे हैं कि which of the following has longest CO bond length, और जो फ्री सीओ बॉन्ड लेंथ है वो आपकी इतनी एंगस्ट्रोम होती है। देखिए इसका तो हमारा यहाँ पे कुछ यूज़ भी नहीं आएगा, जो उन्होंने ब्रैकेट में हमें इन्फॉर्मेशन दी, आपको जस्ट कॉन्सेप्ट को समझने की ज़रूरत है। ये क्वेश्चन भी आपका फर्स्ट टाइम ही 2016 में आया है, तो इस टाइप के क्वेश्चंस आगे भी आने की पॉसिबिलिटी है, तो आप इस क्वेश्चन के कॉन्सेप्ट को समझिए। तो उसके लिए सबसे पहले आपको जो सीओ है इसका एमओ डायग्राम आना चाहिए। अब बच्चे कहेंगे मैम हमें तो सीओ का एमओ डायग्राम नहीं पड़ा, तो देखिए यहाँ पे आप थोड़ा सा आइडिया लगा के करिए काम। कार्बन में कितने इलेक्ट्रॉन्स होते हैं आपके पास, 6, ऑक्सीजन में होते हैं 8, मतलब टोटल 14 इलेक्ट्रॉन्स हैं आपके, और 14 इलेक्ट्रॉन्स ही जो आपका एन टू मॉलिक्यूल होता है उसमें भी होते हैं आपके पास, राइट। तो मैं क्या करती हूँ, मुझे सीओ का मुझे भी मॉलिक्यूलर डायग्राम नहीं आता, हम ये मान लेते हैं, और आपको भी नहीं आता, तो इस केस में हम क्या करें, तो N2 के बराबर इसमें नंबर ऑफ इलेक्ट्रॉन्स हैं, तो हम एक काम करते हैं N2 के जैसा मॉलिक्यूलर ऑर्बिटल डायग्राम बना लेते हैं। तो आपको पता है सबसे पहले आपका वन एस आता है, देन वन एस का स्टार आता है, टू एस आता है, टू एस आता है, एंटी बॉन्डिंग टू एस आता है। इन चार को हम छोड़ रहे हैं क्योंकि हमें पता है ये ऑर्बिटल्स में आपके टोटल 8 इलेक्ट्रॉन्स फिल हो जाएंगे। उसके बाद आपका आएगा सिग्मा टू पी, देन आएगा आपका pi two P X and then pi two P Y. उसके बाद आएगा आपका पाई टू पी एक्स का स्टार एंड देन आएगा आपका pi star two P Y. मतलब यहाँ पे चाहे आप एन टू का बना लो, ओ टू का बना लो, कोई फर्क नहीं पड़ रहा उस चीज़ से। और देन आएगा आपका sigma two P Z, because यहाँ पे जो मेन चीज़ हमें देखनी है वो देखते हैं। 14 इलेक्ट्रॉन्स फिल करने हैं, 8 यहाँ पे फिल हो चुके हैं, 8 के बाद 9, 10, 11, 12, 13, 14, ठीक है। तो ये हमने देख लिया, ये हमारा बॉन्ड कंपाउंड होता है। और एन टू में आपको पता है कितना बॉन्ड ऑर्डर की अगर मैं बात करूं तो वो क्या होता है आपका 3 होता है। अब अगर आप सोचिए मैंने अगर इसमें एक भी एंटी बॉन्डिंग में इलेक्ट्रॉन फिल कर दिया तो आपका बॉन्ड ऑर्डर क्या होएगा, डिक्रीज होगा, बिल्कुल बॉन्ड ऑर्डर डिक्रीज होगा। और बॉन्ड ऑर्डर जब आपका डिक्रीज होता है, बॉन्ड ऑर्डर क्या होता है आपका डिक्रीज, तो उस केस में आपका जो बॉन्ड का लेंथ है वो क्या होता है, इंक्रीज होता है। क्योंकि ये तो सिंपल सी बात पता है आपको, एक सिंगल बॉन्ड है, एक डबल बॉन्ड है और एक ट्रिपल बॉन्ड है। इसमें बॉन्ड ऑर्डर भी ज़्यादा है एंड इस कंपाउंड की बॉन्ड स्ट्रेंथ भी ज़्यादा है, बट स्ट्रेंथ क्या है, हाई, बट इस केस में जो बॉन्ड लेंथ है वो क्या है आपकी सबसे कम। तो अभी तीन बॉन्ड ऑर्डर था, एंटी बॉन्डिंग में आने से बॉन्ड ऑर्डर डिक्रीज हो रहा है, तो जैसे जैसे बॉन्ड ऑर्डर डिक्रीज होता जा रहा है, जैसे इस डायरेक्शन में हो रहा है, तो आपकी बॉन्ड लेंथ क्या होगी, इंक्रीज होगी। तो अब हमें यही देखना है कि ऐसा कौन सा केस है जिसमें आपका बॉन्ड ऑर्डर डिक्रीज ज़्यादा हो, तो उस केस में बॉन्ड लेंथ आपकी क्या हो जाएगी, इंक्रीज हो जाएगी। तो देखिए यहाँ पे आपका मेटल की सबसे पहले हम ऑक्सीडेशन स्टेट की बात करेंगे, क्योंकि लीगेंड सभी में क्या है आपके पास सेम सी ओ, जो कार्बोनिल लीगेंड होती है, न्यूट्रल लीगेंड होती है, तो यहाँ पे कोबाल्ट जो मेटल है इस पे माइनस, मतलब कोबाल्ट पे माइनस वन चार्ज है। एफ ई वाले के कंपाउंड की बात करें तो टू नेगेटिव चार्ज है, तो इस पे माइनस टू है। देन मैग्नीज में प्लस चार्ज और निकल पे तो कोई भी चार्ज नहीं है, जीरो। अब होता क्या है कि जो आपकी सी ओ लीगेंड है या फिर आपकी सी एन लीगेंड है, ये जो इस टाइप की लीगेंड्स होती हैं, ये होती हैं आपकी pi acceptor ligand. Pi acceptor का मतलब है इन लीगेंड्स के पास टेंडेंसी होती है इलेक्ट्रॉन्स को एक्सेप्ट करने की, मतलब जो आपका मेटल से सीओ लिगेंड अटैच्ड है तो इनकी टेंडेंसी है कि जो आपका मेटल है वो अपने इलेक्ट्रॉन सीओ को डोनेट कर दे और सीओ वो इलेक्ट्रॉन्स को इजीली एक्सेप्ट भी कर लेती है। तो इस टाइप की लिगेंड्स को हम बोलते हैं पाई एक्सेप्टर लिगेंड्स। तो यहाँ पे सीओ अपने जब इलेक्ट्रॉन्स को एक्सेप्ट करेगी तो वो कहाँ करेगी, बॉन्डिंग तो पूरे फील्ड है, ये पाई टू पी एक्स और पाई टू पी वाई, मतलब कि एंटी बॉन्डिंग में इलेक्ट्रॉन्स को एक्सेप्ट करेगी। और अगर एंटी बॉन्डिंग में इलेक्ट्रॉन गया तो आपका बॉन्ड ऑर्डर क्या होगा, डिक्रीज, मतलब बॉन्ड लेंथ इंक्रीज। तो अब हमें वो केस देखना है, वो कौन सा मेटल है जो सबसे ज्यादा इलेक्ट्रॉन्स सीओ को देगा। अब मान लीजिए आपके पास पहले से ही बहुत सारा खाना है, तो आप ही के पास इतनी हिम्मत होगी ना आप किसी दूसरे को खाना दे पाओ। आपके पास खुद ही खाना कम है तो क्या आप इतने दानवीर बनोगे कि आप दूसरे को भी खाना दे दो? मतलब वो एक्सेप्शनल केस होते हैं जो बहुत ही अच्छे हों तो दे में भी वो शेयर कर लें, बट नॉर्मल सी अगर एक बात यही है, जिसके पास ज़्यादा इलेक्ट्रॉन है वो सीओ को इलेक्ट्रॉन ज़्यादा देगा, जिसके पास कम इलेक्ट्रॉन है वो सीओ को कम इलेक्ट्रॉन देगा। तो जिस पे नेगेटिव चार्ज है, एफ ई टू नेगेटिव का मतलब है कि इसके पास सबसे ज़्यादा इलेक्ट्रॉन है बाकी के कंपैरिजन में। इसके पास एक इलेक्ट्रॉन एक्स्ट्रा है, ये तो डेफिशिएंट है, अपना इलेक्ट्रॉन दे करके बैठा है, राइट। निकल न्यूट्रल है, मतलब ना उसने इलेक्ट्रॉन लिया किसी से, ना ही अपने इलेक्ट्रॉन दिए, उसके पास अपने इलेक्ट्रॉन्स हैं। तो क्योंकि एफ ई नेगेटिव टू नेगेटिव के पास सबसे ज्यादा इलेक्ट्रॉन है तो ये सबसे ज्यादा क्या करेगा, इलेक्ट्रॉन डोनेशन करेगा। और जितना ज्यादा इलेक्ट्रॉन डोनेट करेगा, इलेक्ट्रॉन बैक बॉन्डिंग में जाएंगे, बॉन्ड ऑर्डर क्या होएगा आपका, डिक्रीज, मतलब लेंथ इंक्रीज। तो इस क्वेश्चन का आंसर इन्होंने पूछा लॉन्गेस्ट सीओ, मतलब कि बॉन्ड लेंथ किसकी सबसे ज़्यादा है, तो बॉन्ड लेंथ का आंसर तो आ गया आपका बी ऑप्शन, ठीक है। तो मतलब बी जो एफ ई टू नेगेटिव, जो एफ ई का कॉम्प्लेक्स है, इसकी बॉन्ड लेंथ सबसे ज़्यादा होगी। उसके बाद कोबाल्ट, क्योंकि कोबाल्ट के पास भी माइनस वन इलेक्ट्रॉन है। देन करेगा आपका निकल और फिर आएगा आपका लास्ट में मैग्नीज, क्योंकि मैग्नीज तो प्लस खुद ही इलेक्ट्रॉन डेफिशिएंट है, जब इलेक्ट्रॉन डेफिशिएंट है तो किसी दूसरे को तो कैसे ही इलेक्ट्रॉन वो दे सकता है। तो ये आपका कॉन्सेप्ट है कार्बोनिल कंपाउंड्स में। इस टाइप के बैक बॉन्डिंग के क्वेश्चंस बहुत बार आ जाते हैं, तो बस आपको यही देखना है जिस मेटल के पास ज़्यादा इलेक्ट्रॉन है वही सीओ को इलेक्ट्रॉन देगा, और अगर वो सीओ को इलेक्ट्रॉन ज़्यादा देगा तो उसकी बॉन्ड लेंथ ज़्यादा होगी। मे बी अगली बार क्वेश्चन आपका बॉन्ड लेंथ की बजाय बॉन्ड स्ट्रेंथ पे दे दे, तो इसलिए आप कॉन्सेप्ट को समझिए, रटिए मत चीज़ों को। ओके, एंड आई होप आपको ये क्वेश्चन सारे समझ आ गए होंगे। तो हमारा कोऑर्डिनेशन कंपाउंड जो है वो आज कंप्लीट हो गया है। इन शॉर्ट अगर मैं बोलूँ तो इसके बाद जो आपका इनऑर्गेनिक का लास्ट चैप्टर है दैट इज मेटलर्जी, हम वो डिस्कस करेंगे।
क्लास सिक्स से ट्वेल्थ से लेके NEET I I T JEE mains और एडवांस के लेवल तक दस मिलियन से ज़्यादा स्टूडेंट्स का भरोसा। आज ही डाउनलोड करें डाउटनट ऐप या व्हाट्सएप कीजिए अपने डाउट्स आठ चार सौ चार सौ चार सौ पर।